Shakuni Chaudhary group of institution Parvati Nagar के तत्वाधान में चल रहे पार्वती देवी मेमोरियल क्रिकेट टूर्नामेंट के तीसरा क्वार्टर फाइनल का मैच टैटिया बम्बर बनाम आदर्श क्रिकेट क्लब कमरगामा के बीच खेला गया। खेल में टैटिया बम्बर की टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया। वहीं पहले बल्लेबाजी करने उतरी कमरगामा टीम ने नौ विकेट पर एक सौ बहत्तर रनों का स्कोर खड़ा किया, जिसमें विराट चंद्रा ने नाबाद शानदार 50 रनों की धुआंधार पारी खेली। वही लक्ष्य का पीछा करने उतरी टेटिया बम्बर की टीम 15 ओवर खेलकर 9 विकेट खोकर मात्र 132 रनों पर ही सिमट गई। इस तरह से कमरगामा की टीम ने टेटिया बम्बर को 41 रनों से पराजित कर दिया। मैच में बेहतरीन प्रदर्शन करने को लेकर विराट चंद्रा को मुख्य अतिथि धर्मेंद्र चौधरी के द्वारा मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार दिया गया। वहीं दूसरी ओर टूर्नामेंट का चौथा quarter final match Nirmal Singh eleven little star Ganaili व ड्रीम इलेवन कहलगांव के बीच मैच खेला गया। मैच में गनैली ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया। वहीं पहले बल्लेबाजी करते हुए कहलगांव के खिलाड़ी धर्मेंद्र ने 35 बॉल पर छह छक्के व आठ चौके की मदद से शानदार छियासी रन तो हर्षित ने 23 बॉल पर ताबड़तोड़ सात छक्के व दो चौके की मदद से पैंसठ रनों की शानदार पारी के बदौलत छह विकेट पर 200 रनों का स्कोर खड़ा किया। वहीं जवाबी पारी खेलते हुए गनैली की टीम के आनंद ने 15 बॉल पर पांच छक्के व पांच चौके की मदद से ताबड़तोड़ बावन रनों की पारी खेली, लेकिन अपनी टीम को जीत नहीं दिला सके। गनैली की टीम छह विकेट पर एक सौ तिरानवे रन ही बना सकी। इस तरह से कहलगांव की टीम ने गनैली को सात रनों से पराजित कर सेमीफाइनल में जगह बना लिया। वहीं मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार कहलगांव के खिलाड़ी धर्मेंद्र यादव उर्फ दीपू को पूर्व मंत्री शकुनी चौधरी, धर्मेंद्र चौधरी, पूर्व विधायक गणेश पासवान, सामाजिक कार्यकर्ता कुणाल चौधरी की मौजूदगी में मुख्य अतिथि इंजीनियर रोहित चौधरी के द्वारा दिया गया। धर्मेंद्र ने नवासी रन व अपनी टीम के लिए महत्वपूर्ण तीन विकेट लिए। मैच में अंपायर की भूमिका में दिनकर और मधुकर थे तो मैच का आंखों देखा हाल क्षेत्र के मशहूर कमेंटेटर पीएन शेखर, मोहम्मद कामरान व प्रशांत कुमार सोनू सुना रहे थे। वहीं मैच का स्कोरिंग सुजीत कर रहे थे। मैच को सफल बनाने में कमेटी के करण चौधरी, समीर मधुकर, विकास चौधरी, सुमित कुमार, विकास कुमार, शुभम कुमार ने सफल आयोजन को लेकर अपनी महती भूमिका निभाई।